हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। इस वीडियो में मैं बात करूंगा आपका जो छोटा छोटा क्वेरी है कि आपका काउंसलिंग कब होगा, कॉलेज कब अलाउट होगा, ठीक है, आप सेकेंड राउंड में काउंसलिंग करा सकते हैं कि नहीं करा सकते हैं, ठीक है, कोई नया वाला बच्चा काउंसलिंग में चॉइस फिल कर सकता है कि नहीं कर सकता है, किसी को कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो ये सात आठ क्वेश्चन है जिसके बारे में मैं एक एक करके बात करूँगा, जो कि आप बहुत आसानी से फिर सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, पहला क्वेश्चन यही है, बहुत बच्चे के मन में डाउट आ रहा है कि क्या सबको college Reset करना है। पहला क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा, क्या सबको college Reset करना है? तो नहीं, सबको college Reset करने का ज़रूरत नहीं है। जो रीसेट नहीं करना चाहता उसका पुराना वाला ही क्या रहेगा, जो पुराना वाला ही ओके रहेगा। जो पहले ही बहुत ज़्यादा कॉलेज चुन चुका है उसको पुराना वाला ही ओके रहेगा। जो लोग रीसेट करना चाहता है वो लोग करेगा, ठीक है। जो लोग करेगा तो कुछ बच्चा मान लो कि एक दो तीन प्रायोरिटी चेंज कर रहा है, एक सिर्फ चेंज करना चाहता है तो हाँ वो रीसेट करके जो प्रायोरिटी है वो भी चेंज कर सकता है। और कोई बच्चा चाहता है कि हम उसमें न्यू कॉलेज ऐड कर दें तो न्यू कॉलेज भी ऐड कर सकता है। तो जो लोग ऐड करेगा या फिर प्रायोरिटी चेंज करेगा उसका नया वाला नया वाला वैलिड हो जाएगा। और जो लोग पुराना यानी कि कुछ लॉगिन नहीं करेगा, कोई भी उसमें चेंजेस नहीं करेगा, तो उसका पुराना वाला भी वैलिड रहेगा, ठीक है। जो लोग चेंज कर देगा उसका नया वाला वैलिड हो जाएगा। उसमें प्रायोरिटी आप एक दो तीन भी चेंज कर सकते हैं, आप उसमें नया कॉलेज भी चेंज कर सकते हैं, आप कॉलेज हटा भी सकते हैं, ठीक है, किसी कॉलेज को ऊपर किसी कॉलेज को नीचे, जितना मन है उतना कर सकते थे जैसा पिछले बार कर सकते थे। यानी कि वो फिर से नया से आपका खुल जाएगा, आपको जो मैंने वो उसमें कर सकते हैं। तो ये पहला पॉइंट क्लियर हो जाएगा। दूसरा, इसमें बहुत लोगों का डाउट था कि पैसा देना पड़ेगा, तो नहीं, जो लोग पैसा सात सौ पचास रुपया पे कर चुके हैं, जो लोग सात सौ पचास रुपया पे कर चुके हैं तो इनको अब कोई पैसा नहीं देना पड़ेगा, इनको कोई पैसा अब आपको कोई पैसा नहीं देना है, ठीक है। जो पैसा आप एक बार दे चुके हैं वो दे चुके हैं, ठीक है। इसके बाद आप आते हैं, इसमें अगर हम बात करें कि कितना कॉलेज आप सेलेक्ट कर सकते हैं, तो अब देखिए जो बच्चा एक से पाँच सौ तक है, अब एक से पाँच तक तक है, मान लो ये पाँच कॉलेज सेलेक्ट कर दिया तो ये इसके लिए काफ़ी है। मान लो कोई एक से सौ रंग तक है और इन्होंने दो कॉलेज ही सेलेक्ट किया तो ये इसके लिए काफ़ी है। लेकिन मान लो कि कोई बच्चा एक से हज़ार तक है तो मान लो कि ये दस कॉलेज सेलेक्ट किया तो इसके लिए काफ़ी हो सकता है, दस से बारह कॉलेज सेलेक्ट कर ले, पंद्रह भी कर सकता है। अब कोई बच्चा मान लो कि पाँच हज़ार रैंक तक है, अब पाँच हज़ार के आसपास रैंक है तो ये लगभग बीस कॉलेज सेलेक्ट करेगा, ठीक है। तो ये बीस कॉलेज दस कॉलेज जो भी सेलेक्ट करे, तो यानी कि जितना भी आपके आपको लगता है मन बना लिए कि एडमिशन लेना है, तो हम इसके पहले वाले में वीडियो में बताए थे कि आप मैक्सिमम कॉलेज सेलेक्ट कर लीजिए जितना आपका मन करे। तो अब इसमें कोई एग्जैक्टली बता नहीं सकता कि कितना कॉलेज में एडमिशन होगा और कितना कॉलेज में एडमिशन नहीं होगा। इसके बाद एक और क्वेश्चन सबके माइंड में अराइज हो रहा है कि क्या हम, अगर हम मान लो कि जो डेट था पिछले डेट तक सत्रह या अठारह तक डेट था, तो आप कुछ नहीं किए हैं, यानी कि कुछ नहीं किए हैं अभी तक, यानी कि अभी तक आप एक भी बार रजिस्ट्रेशन किए ही नहीं है, यानी कि आप गलती से आपका छूट गया था तो भी आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, तो हाँ कर सकते हैं। आप सारा कुछ करके आपको सात सौ पचास रुपया दे देना है, क्योंकि अभी तक आप सात सौ पचास रुपया दिए ही नहीं है, तो आप, आप आज शाम तक कर सकते हैं अगर आप कोई प्रोसेस ही स्टार्ट ना करें। पहले आपका मन था कि चलो हम एडमिशन नहीं लेंगे इस बार, तो आप एडमिशन अगर लेना चाहते हैं, अभी आपका मन हो गया है तो हाँ आप काउंसलिंग में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आप फिर से रजिस्ट्रेशन कर दीजिए और सात सौ पचास रुपया पे कर दीजिएगा तो आप फिर से वैलिड हो जाइएगा। आप बहुत बच्चे के मन में डाउट आ रहा है कि क्या हम सेकेंड राउंड में काउंसलिंग सेकेंड राउंड में फिर से मौका मिलेगा क्या? तो हम अगर आज के डेट में बात करें, आज के डेट में बात करें इक्कीस अक्टूबर 2020 के डेट में बात करें, नया क्या रूल चेंज हो जाएगा उसके बारे में हम नहीं जानते हैं। तो सेकेंड राउंड काउंसलिंग में आप कोई भी कॉलेज चॉइस अलॉट नहीं, जो भी कॉलेज चॉइस फिल नहीं कर सकते हैं। थर्ड में भी फिल कर सकते हैं तो नहीं फिल कर सकते। जो नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी का रूल था, ये भी वही रूल था कि आप फर्स्ट में ही उन्होंने फुल करवा दिया था और सेकेंड थर्ड राउंड में आप काउंसलिंग में कोई भी नया कॉलेज ऐड नहीं कर सकते हैं, ना कॉलेज आप हटा सकते हैं, कुछ भी नहीं कर सकते हैं। सेकेंड और थर्ड राउंड जो है आपका, जो पहले से अभी आप फिल कर रहे हैं उसी पे सेकेंड राउंड काउंसलिंग होगा और उसी पे थर्ड राउंड काउंसलिंग होगा। तो सेकेंड और थर्ड राउंड में काउंसलिंग क्या होगा, तो इससे पहले मैं बात कर लेता हूँ कि आपको अब मान लो कि कोई बच्चा को फिर मान लो कि अभी कुछ नहीं करता तो उसको कब मौका मिल सकता है? तो हाँ, उसको स्पॉट राउंड में मौका मिल सकता है, यानी कि उसको स्पॉट राउंड में क्या हो सकता है, मौका मिल सकता है। लेकिन स्पॉट राउंड में आपको कहाँ जाना पड़ेगा, तो आपको LALIT NARAYAN MITHILA UNIVERSITY आपको दरभंगा जाना पड़ेगा। आपको क्या करना पड़ेगा, दरभंगा क्या करना पड़ेगा, जाना पड़ेगा। तो दरभंगा आप जाइएगा जब, तो यहीं पे क्या होगा, स्पॉट राउंड काउंसलिंग होगा, यानी कि आपको फिजिकली यहाँ पे प्रेजेंस होना होगा और वहीं पे आपका डायरेक्ट एडमिशन हो जाएगा फर्स्ट कम फर्स्ट बेसिस के आधार पे, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा आपको परेशान होने का ज़रूरत नहीं है। अगर आपका फर्स्ट राउंड में छूट जाता है, सेकेंड राउंड में आप नहीं मिलता है, थर्ड राउंड में भी काउंसलिंग में नहीं मिलता है, तो फिर आप स्पॉट राउंड में पार्टिसिपेट कीजिएगा, जो आप वहाँ पे मतलब कि आपको Lnmu में जाना पड़ेगा। तो इतना आपको कन्फ्यूज़न क्लियर हो गया होगा। अब आपको बहुत बच्चे को ये डाउट हो रहा है कि जो क्या एक कॉलेज अलाउट होगा या एक से अलग कॉलेज अलाउट होगा। मान लीजिए कि कोई बच्चा दस कॉलेज चुना है, तो इसमें से आपको कोई ओनली वन ही कॉलेज अलाउट होगा। इसमें से क्या होगा, आपको सिर्फ और सिर्फ एक कॉलेज अलाउट होगा। और मान लो कि आपका नौ कॉलेज अलाउट हुआ, नौ नंबर का कॉलेज, तो यहाँ से अब जो कॉलेज अलाउट हुआ यहाँ से सिर्फ और ऊपर जा सकते हैं, यहाँ से आप नीचे नहीं जा सकते हैं। इसलिए मैं बार बार बोला हूँ कि जिस कॉलेज में जाने का सबसे ज़्यादा मन है आपको उसको ऊपर रखिए, फिर उसके बाद वाला, उसके बाद वाला, उसके बाद वाला, उसके बाद वाला, यानी कि सबसे अच्छा कॉलेज जो आप जाना चाहते हो उसको सबसे ऊपर में रखिए, ताकि फिर जब आपका कॉलेज अलॉट हो जाए तो वहाँ से ऊपर जाने का मौका मिले तो आप आराम से ऊपर क्या हो जाए, चले जाए। ये बात आप क्या रखिएगा, ध्यान रखिएगा। अब देखिए, अभी तक कॉलेज में चॉइस फिल करने के लिए दो तरह का रूल है, है ना। जब हम बात रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो 21 अक्टूबर 2020 की ये बात है, 21 अक्टूबर 2020 को जो रूल है उसके हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ। फिर जब काउंसलिंग का कॉलेज अलाउट हो जाएगा और कोई नया रूल आ जाएगा तो मैं बात करूँगा। तो देखिए, आपको यहाँ पे कॉलेज कोई अलाउट हो जाएगा तो हम दो एग्जाम्पल बताते हैं। यहाँ पे दो तरह का रूल है। जब आप रूल पढ़िएगा तो उसमें दो पहला नंबर में भी लिखा हुआ है कि आप चॉइस फिल करके ऊपर जा सकते हैं। ऊपर जाने के लिए आप लिख सकते हैं कि हमको सेकेंड राउंड के लिए कंसिडर कीजिए। और एक बार उस कागज़ में नीचे भी लिखा हुआ है कि फर्स्ट राउंड में तीन हज़ार पे करने के बाद भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि हमको ऊपर जाने के लिए आप सेलेक्ट कीजिए। तो ये दोनों का रूल क्या है ये समझिए।
तो ये बात आप ध्यान से समझने के लिए कुछ इस तरह से फिर जैसा मैं एग्जांपल देता हूँ कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो मान लो कि ये वाले बच्चे का अलाउट हो गया पाँच नंबर और इस वाले बच्चे को भी अलाउट हो गया। ए नंबर को भी पाँच नंबर कॉलेज जो सीरियल पे रखा था और बी को भी पाँच नंबर पर अलाउट हो गया। अब ए वाले का मन है कि हम पाँच में एडमिशन ही लेना लेना, लेना चाहते हैं। ए वाले का ऐसा मन हो गया कि नहीं हम हमको पाँच पसंद ही नहीं है, हम इस कॉलेज में जाना ही नहीं चाहते हैं। तो यहाँ पे ये तीन हज़ार पे नहीं करेगा। अभी तक का जो रूल है, बाद में कोई रूल चेंज होगा तो लेटेस्ट वीडियो आप हमारा ज़रूर से देखिएगा, उसमें आपको ज़्यादा क्लियर होगा। अभी तक का जो रूल है इक्कीस अक्टूबर तक का है ना। तो ये बच्चा पाँच में जाना ही नहीं चाह रहा था, यानी कि ये इससे ऊपर वाले कॉलेज में ही एडमिशन लेना चाहता था। ये तो ये क्या करेगा, तीन हज़ार पे नहीं करेगा, सिर्फ सेलेक्ट कर लेगा कि हमको सेकेंड राउंड के लिए कंसीडर कीजिए। ये यहाँ पे ऑप्शन चूज कर लेगा कि हमको सेकेंड राउंड के लिए कंसीडर करिए। तो इस केस में क्या होगा कि ये पाँच नंबर सीट इसका बुक नहीं हुआ, ठीक है, ये पाँच नंबर ये सीट इसके लिए बुक नहीं हुआ, ये सेकेंड राउंड में किसी दूसरे बच्चे को अलाउट हो भी सकता है ना। और अगर इसको ऊपर कॉलेज मिले या ना मिले, ठीक है, यानी कि ये चार नंबर में अगर सीट खाली नहीं रहा, तीन नंबर में खाली नहीं रहा, दो नंबर में खाली नहीं रहा, एक नंबर में खाली नहीं रहा, तो इस केस में जो ए नंबर बच्चा था इसको ऊपर में कोई सीट नहीं मिलेगा, लेकिन ये वाला सीट इसका हाथ से चला जाएगा, ये वाला सीट भी इसका साथ हाथ से चला जाएगा, क्योंकि नीचे से कोई बच्चा इसमें आकर एडमिशन ले लेगा। दूसरा बच्चा बी है, इसका इसका ये सोचे कि चलो पाँच नंबर मिल गया है तो कुछ नहीं होगा, तो इसमें एडमिशन हम ले लेंगे और क्या करेंगे, ठीक है। तो ये क्या करेगा, जब इसका ऐसा सोच होगा तो ये तीन हज़ार रुपया पे कर देगा। जब तीन हज़ार पे कर देगा तो इसका सीट क्या होगा, बुक हो जाएगा। अब ये बच्चा चाह रहा था, ये सीट इसका बुक हो, ये बच्चा चाह रहा था कि हम, ये कोई बच्चा चाहेगा कि नहीं नहीं हम पाँच मिल गया तो पाँच ही में रहेंगे, इससे आगे पीछे हम कहीं नहीं जाना चाहते हैं, तो ये कुछ नहीं करेगा। लेकिन ये बी वाला बच्चा जो है, पहला इसका ये सोच था कि चलो हम पाँच में ही रहना चाहते हैं, तो ये सेकेंड राउंड के लिए अपना चॉइस वाला जो है वो ओके नहीं करेगा, डायरेक्ट इसमें एडमिशन ले लेगा। लेकिन बी का मन ऐसा भी कर सकता है कि हमको पाँच नंबर कॉलेज मिल गया तो इसमें तो एडमिशन लेंगे ही, लेकिन ऊपर में भी जाना चाहते हैं, तो तीन हज़ार बुक सीट पे करके ये सीट बुक कर लेगा। और तीन हज़ार जब ये पे किए हुए रहेगा तो इसका सीट तब तक खाली नहीं होगा, तब तक खाली नहीं होगा जब तक इसको कोई ऊपर में सीट अलाउट ना हो जाए। यानी कि आपको नहीं कोई ये जब सेकेंड राउंड के लिए ओके कर देगा तो ये यहाँ से ऊपर तब तक नहीं जाएगा तब तक कि इसको ऊपर में कोई सीट ना मिल जाए। तो इसमें तीन हज़ार पे नहीं किया था तो इस बच्चा का सीट यहाँ से जा भी सकता है, ऊपर में मिलेगा तब भी इरेज हो जाएगा और नहीं मिलेगा तब भी इरेज हो जाएगा। लेकिन इस केस में इसका सीट तभी यहाँ से खाली होगा जब तीन हज़ार पे करके रखा, जब इसके लिए ऊपर में कोई सीट अलाउट होगा। तो यहाँ तक आपको कोई, यहाँ तक कोई, यहाँ तक आपको क्या होगा समझ में आ गया होगा। अब आप हमसे बार बार पूछ रहे हैं कि सर कितना, कौन सा कॉलेज अलाउट होगा, तो कौन सा कॉलेज अलाउट होगा इसके बारे में कोई आपको नहीं बता सकता है। ऊपर में आई बटन में जो मैं एक वीडियो बताया था, बनाया था उस समय कट ऑफ से रिलेटेड, तो वो जब आप वीडियो देखिएगा तो उसमें आपको जो कट ऑफ हम बताए हैं उसी के आसपास क्या होगा, कट ऑफ रहेगा। तो आई बटन में जो वीडियो दिख रहा होगा कट ऑफ से रिलेटेड, उस समय हम लोग को, हमको बहुत लोग बताए, बोले भी थे सर इतना कट ऑफ नहीं जा सकता, लेकिन मैं अपना अंदाज़ा जो लगाता हूँ उसी के आधार पर मैं पूरे डिटेल में बात करके लगाया था। तो हमको अभी भी अनुमान है कि कट ऑफ उसी के आसपास जाएगा, एक नंबर आगे पीछे हो सकता है, लेकिन कट ऑफ उतना ही रहेगा गवर्नमेंट कॉलेजेस का। और प्राइवेट कॉलेज तो ऑब्वियसली हमको लगता है साठ के ऊपर मिल जाएगा, पचास के आसपास तक भी मिल सकता है, क्योंकि बहुत बच्चे लास्ट में अपना मन बदल लेते हैं, एडमिशन नहीं लेते हैं, ठीक है। इसके बाद मैं लास्ट में बात करूंगा कि हम एक बा, बात करें लास्ट में जो हमारा ये वीडियो है उसमें हम एक स्कॉलरशिप से रिलेटेड वीडियो बनाए हैं, तो उसका भी ऊपर आई बटन में आ रहा होगा ऑप्शन, तो उसका भी आप देख सकते हैं। तो ये आपको अप्लाई कब करना है, तो जब आप एडमिशन ले लीजिएगा कॉलेज में आराम से, तब आपको अप्लाई करना है। इसका डेट है जो हमेशा बढ़ते बढ़ते नवंबर दिसंबर तक जाता है, तो ये बहुत परेशान होने का ज़रूरत नहीं है। आप जब उस पोर्टल पे जाके देखिएगा तो देखिएगा कि पिछले साल का फ्रेश अभी भी फॉर्म अप्लाई हो रहा है, ठीक है। तो इसमें फॉर्म हमेशा अप्लाई होते रहता है, पहला पॉइंट है। अब आपको इसमें कितना पैसा मिलेगा, तो दोस्तों हकीकत यह है कि इसमें इसके ऊपर आपको ज़रा सा भी डिपेंडेंट नहीं रहना है। अगर पैसा मिल गया तो आपका फ्री का पैसा मिल गया, आपको इस पैसे को लौटाना नहीं है, ये लोन तरह का पैसा नहीं है। तो पैसा आपको जीरो ही मिल सकता है, कभी आधा पैसा भी मिल सकता है, कभी पूरा पैसा भी मिल जाता है। आपको कुछ करने का ज़रूरत नहीं, अप्लाई करके छोड़ देने का ज़रूरत है। वो अपने आप पैसा धीरे धीरे प्रोसेस वाइज आते रहता है, आपके अकाउंट नंबर में अपने आप पैसा क्या हो जाएगा, आ जाएगा। तो आएगा या ना आएगा इसका भी कोई गारंटी नहीं है। तो इस पर मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा, अभी थोड़ा एडमिशन वगैरह हो जाने दीजिए, इसमें आपको बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होना है। तो हाँ, आप बीएड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, इतना मान के चलिए। इसके बारे में अगर वो ऊपर हमारा स्कॉलरशिप वाला नहीं देखें तो आई बटन में जो हमारा वीडियो दिख रहा होगा, आई बटन पे आप क्लिक करके वहाँ से आप क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। लेकिन अभी आप पहले एडमिशन ले लीजिए, ठीक है, और इसके बेसिस पे नहीं रहिए। हाँ, इसको अप्लाई ज़रूर से कर दीजिएगा, पैसा आ गया तो ठीक है भाई, पैसा आ गया तो पैसा किसको प्यारा है, सबको पैसा प्यारा है। तो ये हम उम्मीद करते हैं कि आपको जितना भी इसमें डाउट होगा दोस्तों वो सब क्लियर हो गया होगा। तो अभी इसमें आपका कॉलेज आवंटन वगैरह से भी जो भी दिक्कत है वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, जैसे ही हमको मौका मिलता है तो मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। और ये जो मैं अपडेट दिया हूँ आपको 21 अक्टूबर 2020 तक का दिया हूँ, ठीक है। और पिछले जो N N N O U Nalanda open university का जो काउंसलिंग हुआ था उसके बिहाफ पे मैं दिया हूँ। फिर जैसे ही हमको कोई मौका मिलेगा तो फिर एक अच्छा वीडियो लेके आऊँगा। और मैं आप कोशिश कर रहा हूँ कि इस पर थोड़ा और इन्फॉर्मेटिव वीडियो ही लेके आप आ रहा आ पाऊँ, लेकिन थोड़ा हमको जैसा आपको पता है कि टाइम हमको कम मिल पाता है, इसलिए मैं वीडियो भी कम लाता हूँ। तो आगे भी आपको ऐसा ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलते रहेगा, ठीक है। और बहुत तरह का जो बच्चों जो टेंथ नाइन्थ टेंथ में उनके लिए भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो होता है स्कॉलरशिप वगैरह का, तो भी वीडियो मैं इस पर लेके आऊँगा। जैसे कि एक एच सी आर टी होता है, उसमें एट्थ में एक क्या होता है एग्जाम होता है, उसके लिए फिर नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ के लिए भी स्कॉलरशिप मिलता है। फिर एक टेंथ में भी एग्जाम होता है एन टी एस सी का, वो बहुत बच्चे को बिहार बोर्ड वाले में पता नहीं रहता है, तो वो सारा मैं इस पर डिटेल मैं सोच रहा हूँ कि आप लोग सबको बताऊँ। मैं मैं बेसिकली क्या करता हूँ, अपने करना चाह रहा हूँ कि अपने समाज में लोगों को जागरूक करना चाह रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि जानकारी के अभाव में क्या होता है, बहुत बच्चे क्या होता है सफ़र कर कर जाते हैं। तो मैं बेसिकली इस चैनल को अब आ, एक जानकारी देने की ओर ओरिएंट करना चाह रहा हूँ, ठीक है, कि हम एक क्या करें जो मार्केट में नॉलेज अवेलेबल है या फिर जो रिसोर्सेज अवेलेबल है उसकी जानकारी मैं आप लोग तक पहुंचाऊं, ठीक है। तो इन्हीं सब बातों के साथ मैं इस वीडियो को क्या करता हूं दोस्तों, एंड करता हूं। अगर आपको कोई कन्फ्यूजन हो तो जाहिर सी बात है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। जैसा आप अच्छा कमेंट कीजिए या मतलब जैसा भी आप कमेंट कीजिए, आपको मन करे तो हम उसमें रिप्लाई देते हैं, तो आप इसमें समझ में आ जाएगा आपको। तो ठीक है, फिर हम आगे बाद में देखते हैं यहाँ पे।